Hi everyone, स्वागत करती हूँ आप सभी का आज के सेशन में। सो, आज हम डिस्कस करने वाले हैं इंग्लिश पेडागॉजी के इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इससे पहले मैंने दो वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो आपके सीटेट एग्जाम में जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं वो मैं कवर कर चुकी हूँ, जिसमें हमने स्किल्स और जो भी लैंग्वेज के बारे में बेसिक चीज़ें होती हैं वो सब हम डिस्कस कर चुके हैं। I hope आप सभी ने वो पहले की दो वीडियो देखी होंगी, नहीं देखी है तो मैं लिंक दे दूंगी कमेंट सेक्शन में, वहाँ से जाके आप वीडियो को देख सकते हैं। और ये हमारा पार्ट नंबर थ्री है, यहाँ पे मैं कुछ और इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को कवर करूँगी जहाँ से आपका क्वेश्चन डेफिनेटली बनेगा। तो हम यहाँ पे ब्रीफ तरीके से इनके बारे में समझेंगे, इनके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं वो मैं बताऊंगी, क्वेश्चन किस तरह का आता है वो मैं यहाँ पे आप आपसे डिस्कस करूँगी। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं सीटेट एग्ज़ाम की या कोई और एग्ज़ाम की तैयारी अगर आप कर रहे हैं पेडागॉजी सेक्शन में, तो definitely this video will help you. Okay, so चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को अपने फर्स्ट टॉपिक से। पहला टॉपिक मैंने लिखा है असेसमेंट के बारे में। तो हमें यहाँ पे क्या पढ़ना है, assessment of learning, as learning, for learning, in learning, ये चारों के बारे में आपको पता होना चाहिए। एक क्वेश्चन डेफिनेटली आपका यहाँ से बनेगा। तो असेसमेंट के बारे में जानकारी थोड़ी सी ले लेते हैं क्या होता है। तो असेसमेंट जैसे कि नाम से क्या है, असेस करना, ठीक है। असेसमेंट क्या होता है, एक ऐसा प्रोसेस है असेसमेंट जहाँ पे टीचर बच्चे के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है उसको कलेक्ट करता है। टीचर क्या करता है, जो भी इंफॉर्मेशन है उसको टीचर कलेक्ट करने का काम कहाँ पे करता है, आकलन में करता है, असेसमेंट में करता है। असेसमेंट बात करता है किसकी, प्रोसेस की बात करता है। लगातार आए दिन जो लगातार टीचर बच्चों का डेली बेसिस पे उनके बारे में जो जानकारी को कलेक्ट कर रहा है, डेटा कलेक्ट कर रहा है जहाँ पे, उसे हम असेसमेंट का नाम देते हैं, ठीक है। एक टीचर पूरे साल बच्चों के बारे में क्या करता है, डेटा को कलेक्ट करता है। अब इसमें ना टाइप्स आपके पूछे जाते हैं, ऑफ लर्निंग क्या है, इन लर्निंग क्या है, एज लर्निंग क्या है, फॉर लर्निंग क्या है। तो इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अगर मैं बोलूँ फॉर लर्निंग या मैं बोलूँ ऑफ लर्निंग, तो ये क्या होता है, जब भी हम बात करते हैं फॉर लर्निंग की, तो फॉर लर्निंग क्या होता है, जो आपका फॉर्मेटिव है, जो आपका लगातार जो प्रक्रिया चल रही है वो हमारा फॉर लर्निंग है। तो इसके अंदर हमारा कौन सा असेसमेंट आता है, फॉर्मेटिव असेसमेंट आता है, ठीक है। और अगर मैं ऑफ लर्निंग की बात करूं तो ये एट the end की बात करता है, ठीक है। तो इसके अंदर समेटिव असेसमेंट हमारा शामिल है, ठीक है। इसको हम इवैल्यूएशन भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये समेटिव है इसीलिए इसको हम इवैल्यूएशन भी बोलते हैं। तो ऑफ लर्निंग आपका समेटिव होता है, फॉर लर्निंग हमारा फॉर्मेटिव होता है जो लगातार चल रहा है।
जब भी मैं बात करती हूँ फॉर लर्निंग के बारे में तो इसके अंदर हमारा एज लर्निंग भी शामिल है। फॉर, फॉर लर्निंग के अंदर हमारा असेसमेंट एज लर्निंग भी शामिल है और फॉर लर्निंग के अंदर हमारा इन लर्निंग भी शामिल है। कई बार कंफ्यूजन होती है एज लर्निंग और इन लर्निंग में, तो यहाँ पे एज लर्निंग जो है वो फॉर्मेटिव का ही पार्ट होता है, जहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं वो आपस में पीयर इवैल्यूएशन के थ्रू, अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो यहाँ बेसिकली क्या आ जाता है, पीयर इवैल्यूएशन आ जाता है। और पीयर इवैल्यूएशन के थ्रू स्टूडेंट्स आपस में एक दूसरे का मूल्यांकन करते हैं, स्टूडेंट्स अपने बारे में सेल्फ इवैल्यूएशन करते हैं। एक बच्चा अपने ही लर्निंग पे जहाँ रिफ्लेक्ट करे, जहाँ पे बच्चा रिफ्लेक्ट करे अपनी खुद की लर्निंग पे, वो एज लर्निंग के अंदर आता है। पीयर इवैल्यूएशन भी इसी का पार्ट है, बच्चे ग्रुप में एक दूसरे का इवैल्यूएशन कर रहे हैं, टीचर यहाँ पे इवैल्यूएट नहीं कर रहा है। सो ये एज लर्निंग किसके अंदर है, हमारे फॉर का ही एक पार्ट है। पूरे साल पीयर इवैल्यूएशन बच्चे करते रहते हैं लर्निंग प्रोसेस के दौरान, ऐसा नहीं है कि अलग से, अ, एज लर्निंग हो रहा है, वो साथ के साथ ही टीचर करवाता है। इन लर्निंग की बात अगर मैं करूँ तो इन लर्निंग भी फॉर्मेटिव के अंदर ही आता है। जैसे कि कोई ड्यूरिंग चैप्टर टीचर जो इवैल्यूएशन करता है, ड्यूरिंग चैप्टर या ड्यूरिंग क्लास, अ, टीचर बच्चों का इवैल्यूएशन अगर करता है, जैसे आपको पता है कि बुक्स में किसी भी किताब में आप देखेंगे एक पैराग्राफ है, उसके बाद कुछ क्वेश्चन दिए रहते हैं, या कोई भी बीच में जो एक्टिविटी होती है, आपने एन सी ई आर टीज़ की बुक्स देखी होंगी, ई वी एस की बुक्स आपने देखी होंगी, वहाँ पे क्या होता है, या आप इंग्लिश की बुक्स देखेंगे तो किसी भी पोएम में, किसी भी चैप्टर के बीच में कोई ना कोई उनको एक्टिविटी दे दी जाती है, या कोई ना कोई उनको क्वेश्चन करने के लिए, अ, जो क्रिटिकल थिंकिंग वाले क्वेश्चंस होते हैं, हॉट्स टाइप के क्वेश्चन होते हैं, वो दे दिए जाते हैं। तो वो क्या है, आपका इन लर्निंग का ही पार्ट है, जो ड्यूरिंग, जो लगातार जो, जो प्रक्रिया चल रही है, जो चैप्टर टीचर करवा रहा है उसके बीच में ही होता है। तो I hope कि ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं ऑफ लर्निंग की तरफ। ऑफ लर्निंग क्या है, जो आपका एट the end है, समेटिव हो सकता है ये, जैसे किसी यूनिट के एंड में हो सकता है, किसी चैप्टर के अंत में, अंतिम जो आप एक मूल्यांकन ले लेते हैं, पूरा चैप्टर पढ़ाया और एक अंतिम आपने उनको एक टेस्ट दे दिया, या फिर पूरे सेमेस्टर के एंड में, एट the end की बात यहाँ पे होती है, जहाँ पे आप बच्चों को रिजल्ट देते हैं, वो सब आपका क्या है, ऑफ लर्निंग का पार्ट है। ऑफ लर्निंग यूनिट, किसी एक यूनिट को पढ़ाने के बाद भी टीचर ले सकता है, या वो ड्यूरिंग किसी चैप्टर को पढ़ाया, चैप्टर कंप्लीशन के बाद वो कोई टेस्ट ले सकता है, इसलिए इसको असेसमेंट की कैटेगरी में रखा गया है, क्योंकि चैप्टर पूरा हो गया और अब वो एक टेस्ट ले रहा है। या फिर एट द एंड ईयर ख़त्म हो गया, फाइनल एग्जाम है, तो टीचर यहाँ पे लेता है। तो ये क्या है, आपका समेटिव है, और इसको हम इवैल्यूएशन भी कहते हैं, ऑफ लर्निंग भी कहते हैं। तो ये था असेसमेंट का आपका बेसिक कंसेप्ट, जहाँ से क्वेश्चन आपके बनते हैं। टूल्स एंड टेक्निक्स का यूज़ भी यहाँ पे किया जाता है फॉर लर्निंग में सबसे ज़्यादा, जिसमें से पोर्टफोलियो पूछा जाता है।
पोर्टफोलियो पूछा जाता है। पोर्टफोलियो जो है वो फॉर्मेटिव और समेटिव दोनों के अंदर आता है। याद रखना, पोर्टफोलियो फॉर्मेटिव और समेटिव दोनों हो सकता है। हो सकता है कि फॉर्मेटिव में लगातार टीचर बच्चों के अच्छे अच्छे वर्क को क्या कर रहा है, कलेक्ट कर रहा है। बेसिकली पोर्टफोलियो में जो बच्चों के अच्छे अच्छे वर्क है उसका क्या होता है, कलेक्शन होता है। तो पोर्टफोलियो जो है बच्चों के काम का, अच्छे अच्छे वर्क का कलेक्शन है, तो वो फॉर फोर का भी हिस्सा हो सकता है और ऑफ का भी हिस्सा हो सकता है, क्योंकि एट the end result बनाने के लिए या फाइनल उनको मार्क्स देने के लिए टीचर पोर्टफोलियो का यूज़ करता है। तो ये आपके सीटेट में आया हुआ क्वेश्चन है, इसीलिए इसको मैंने मेंशन करा है यहाँ पे। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अब हम चलते हैं अपने सेकंड पॉइंट पे। सेकंड पॉइंट आता है कॉम्प्रीहेंसिबल इनपुट। काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में यहाँ से पूछा गया है, ठीक है। तो कॉम्प्रीहेंसिबल इनपुट को केवल मैं डिस्कस करूंगी, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं। कॉम्प्रीहेंसिबल इनपुट क्या होता है, ये स्टीफन क्रैशन की थ्योरी से आया है। कहाँ से आया है? स्टीफन क्रैशन। स्टीफन क्रैशन ने इसको दिया, फाइव हाइपोथेसिस इन्होंने दिया, जिसमें से जो इनपुट हाइपोथेसिस था, इनके हाइपोथेसिस का नाम था इनपुट हाइपोथेसिस। तो इनपुट हाइपोथेसिस के अंदर ही आता है कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट। इसका बेसिकली पूछा क्या जाता है, मीनिंग पूछा जाता है कि कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट में हम जो सिखाते हैं, जो हम इनपुट देते हैं, वो कैसे देते हैं। तो याद रखना कि जो इनपुट होता है, इनपुट का मतलब होता है कोई भी हेल्प, कोई सपोर्ट, किसी भी प्रकार का सपोर्ट है, कोई एक्टिविटी, कोई मटेरियल, कुछ भी हो सकता है। मतलब एक टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान अगर आप कोई लैंग्वेज पढ़ाते हैं, वहाँ आप स्टूडेंट्स को कोई सपोर्ट दे सकते हो, कोई स्कैफोल्डिंग है ना, कोई हिंट, कोई क्लू, कोई स्कैफोल्डिंग, कोई सपोर्ट, कोई एक्टिविटी, कोई मटेरियल, ये सब हम बच्चों को प्रोवाइड करते हैं, इसी को इनपुट कहा जाता है। अब इन्होंने अपनी थ्योरी में ये कहा कि जब भी एक बच्चा लर्निंग कर रहा है, वहाँ पर आपको क्या करना है, जैसे ये जो बच्चे का करंट है, ये जो मैंने बनाया है, ये बच्चे की करंट लर्निंग है, करंट लेवल अगर मैं बोलूँ तो ये जो है ये स्टूडेंट का करंट लेवल है। तो कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट हमेशा ये कहता है कि जो भी बच्चे का करंट लर्निंग है, आप उसकी लेवल से एक अबव लेवल पे आप उनको लर्निंग प्रोवाइड करेंगे। कौन सा लेवल पूछा जाता है? अबव लेवल, यानी लेवल हमेशा अप, अपवर्ड्स पोजीशन पे होना चाहिए। जो भी आप बच्चों को लर्न करवाते हैं, जो उसका करंट, जो उसको चीज़ें नॉलेज, जो उसको करंट है, आप उससे एक लेवल ऊपर उठ के अबव लेवल पे हम उनको क्या देते हैं, लर्निंग, या अबव लेवल पे हम उनको इनपुट प्रोवाइड करते हैं। इसी को कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट कहा जाता है। तो पेपर में आ जाएगा चार ऑप्शन, बियॉन्ड, बियॉन्ड their learning या अबव, अबव लेवल या लोअर लेवल, इस तरह से चार ऑप्शन दे देगा। आपको ये देखना है कि जहाँ पे भी हाई, हाई लेवल की बात हो रही है, बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं, मतलब थोड़ा सा उनके एक लेवल से उठ के जब आप उनको सपोर्ट देते हैं किसी तरह का, तो वहाँ पे चांसेस ज़्यादा होते हैं कि बच्चा लर्न करेगा। अब जैसे आप, आपकी जितनी नॉलेज है, अगर मैं आपकी नॉलेज से नीचे लेवल के क्वेश्चंस पूछूं या नीचे लेवल की चीज़ें यहाँ पे बताऊं, तो शायद वो आपकी लर्निंग को इतना इन्हांस नहीं करेगा। अगर मैं आपके लेवल से थोड़ा सा अच्छे लेवल पे, एक ऊपर ले-, एक ऊपर लेवल पे अगर मैं यहाँ पे टॉपिक डिस्कस करूँ, तो वो शायद आपकी लर्निंग को इन्हांस करेगा। तो यही बात कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट में भी कही गई है कि आप उसके अबव लेवल पे जा करके इनपुट प्रोवाइड करेंगे। स्टीफन क्रैशन ने दिया, इनपुट हाइपोथेसिस के अंदर आता है, फाइव हाइपोथेसिस का इन्होंने कंसेप्ट दिया। इन्होंने जो है नेचुरल अप्रोच भी दिया था, तो आपको याद रखना है नेचुरल अप्रोच का कंसेप्ट कौन, अ, किसने दिया, तो स्टीफन क्रैशन ने दिया है, ठीक है। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। आइए बढ़ते हैं अब हम अपने अगले टॉपिक पे। अगला आता है remedial teaching. Basic question remedial teaching से अभी तक पूछा गया है, तो मैं बेसिक ही डिस्कस करूंगी। बहुत सारी चीज़ें वैसे तो है डिस्कस करने वाली, लेकिन आपको बेसिकली इसकी स्ट्रैटेजीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। जब भी हम बात करते हैं रेमिडियल की, तो रेमिडियल टीचिंग का मतलब होता है, पहली बात ये आपका फॉर्मेटिव का पार्ट है, ठीक है। फॉर्मेटिव असेसमेंट जो है, या मैं बोलूँ फॉर लर्निंग, उसका पार्ट होता है। रेमिडियल टीचिंग का मतलब होता है रेक्टिफाई करना, रेक्टिफाई the gaps और डिफिकल्टीज इन लर्निंग। बच्चे की लर्निंग में जो भी गैप है, जो भी डिफिकल्टी है, जो समस्या है, जो प्रॉब्लम है, उसको रेक्टिफाई करना, उसकी पहचान करना। बेसिकली रेक्टिफाई का मतलब होता है पहचान करना, ओके, समाधान करना होता है, ठीक है। अ, पहचान आपका डायग्नोस का पार्ट है, समाधान करना आ जाएगा या फिर उसको, अ, दूर करना आ जाएगा, तो आपका रेमिडियल का पार्ट होगा। रेमेडी, रेमिडियल का मतलब होता है कि जो भी गैप है, जो समस्या है, उन बच्चों की लर्निंग, अ, लर्निंग में सुधार यहाँ लाया जाता है जो अपने पीयर से लेग बिहाइंड है, पीछे हैं, उन बच्चों को रेमेडी दी जाती है। तो एक क्वेश्चन आता है कि रेमेडी हम किस पे करते हैं, यानी कौन से ऐसे बच्चे हैं जिन पे रेमेडी किया जाता है। तो रेमेडी ऑलवेज किस पे किया जाता है, स्लो लर्नर्स पे किया जाता है। जो स्लो लर्नर्स हैं या जिनको कोई लर्निंग में डिफ़िकल्टी है, ठीक है, जिस, जिस जैसे किसी को डिसलेक्सिया है, किसी को डिसग्राफिया है, लैंग्वेज में कोई प्रॉब्लम है, अफेजिया है, उन बच्चों पे या स्लो लर्नर्स जो होते हैं जिनका आईक्यू लेवल कम है, हम उन पे रेमेडी करते हैं। कभी भी गिफ्टेड बच्चों पे, अबव एवरेज बच्चों पे हम रेमेडी नहीं करते हैं, ठीक है। इसके अलावा रेमेडी की स्ट्रैटेजी पूछी जाती है, तो रेमेडियल की बहुत सारी स्ट्रैटेजी होती है, जितनी भी आप चाइल्ड सेंटर्ड स्ट्रैटेजीज देखते हो वो सब रेमेडी का पार्ट है। रेमेडी में ड्रिल जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं कराया जाता है, है ना। और एक चीज़ और याद रखना कि एडवांस्ड, जो भी एडवांस चीज़ें हैं, अगर पेपर में आता है कि एडवांस लर्निंग उनको देना, आपके ऑप्शन में आ जाएगा कि एडवांस लर्निंग देना, तो कभी भी रेमेडियल में हम एडवांस लर्निंग नहीं देते हैं। ड्रिल हम रेमेडी में कराते हैं, लेकिन, लेकिन अगर आपसे लीस्ट इंपॉर्टेंट पूछे कि सबसे कम ज़रूरी रेमेडी में क्या है, तो ड्रिल होगा। वैसे तो ड्रिल है, होता है, हम ड्रिल करवाते हैं बच्चों को, लेकिन सबसे बहुत अच्छा नहीं है, बहुत ज़रूरी नहीं है, तो लीस्ट इंपॉर्टेंट ड्रिल है। और एडवांस कभी भी बच्चों को नहीं सिखाते क्योंकि वो ऑलरेडी स्लो लर्नर्स हैं, तो हम बहुत एडवांस तरीके के मटेरियल, एडवांस तरीके की जो मेथड्स हैं या जो टॉपिक्स हैं उनको हम नहीं सिखाते हैं। हमारा फोकस रहता है कि जो उनकी डिफ़िकल्टी है उसको हम दोबारा से दूर करें, जो आपने पहले पढ़ाया उसको दोबारा रेमेडी में पढ़ाया जाता है, ताकि वो जो पहले जिन्होंने, जो उन्होंने नहीं सीखा ड्यूरिंग नॉर्मल टीचिंग, उसको वो रेमेडियल टीचिंग में सीखे, ठीक है। तो ये था मोटा-मोटा सारी चीज़ें मैंने डिस्कस कर ली है। इतनी चीज़ें अगर आपको क्वेश्चन करते समय माइंड में रहता है तो आप क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे, ठीक है। सो आपको याद रखना है कि एडवांस लर्निंग कभी भी हम रेमेडी में नहीं देते हैं, ओके। बाकी कोई भी स्ट्रैटेजी आप देखते हो, play way method, role play कराना, बच्चों से स्पीच कराना, डिबेट कराना, या उनको अब सेंसेस की ट्रेनिंग देना, सेंसेस से सिखाना, सब कुछ रेमेडी का पार्ट है। तो मैं लिख नहीं रही हूँ, आपको पता चल गया होगा। जितनी भी अच्छी एक्टिविटीज़ होती हैं, मीनिंगफुल एक्टिविटीज़ होती हैं, वो सब रेमेडी का पार्ट है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। थर्ड है, फोर पॉइंट आता है थियरीज ऑफ लर्निंग। इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है तो मैं सिर्फ नाम बताऊंगी, आप नाम से ही अभी तक क्वेश्चन आए हैं, अभी तक क्वेश्चन सिर्फ नेम से ही पूछा जाता है। थियरीज ऑफ लर्निंग में, लर्निंग के थियरीज में पहला तो बिहेवियरिज्म, ठीक है, बिहेवियरिज्म आता है। उसके बाद आता है इनेटनेस थ्योरी। तो इनके बारे में कैरेक्टरिस्टिक पता होना चाहिए, बाकी आप कर लोगे, ठीक है। कॉग्निटिव, कुछ कॉग्निटिव थ्योरीज होती है लर्निंग की, और आपका, अम, एक जो है कंस्ट्रक्टिविज्म है, ठीक है, ये भी पूछा जा रहा है।
तो ये पूछा जा रहा है, ठीक है, constructivism, cognitivism, innateness and behaviourism. इसके बारे में बेसिक बताती हूँ क्या पूछा जाता है। पहले बिहेवियरिज्म में पूछा जाएगा कि अगर बच्चा ड्रिल से सीख रहा है, अगर हैबिट फॉर्मेशन आप करवा रहे हो, या अगर आप रिपीटिशन से सिखा रहे हो, या फिर बच्चों को रीइंफोर्समेंट दिया जा रहा है, उनको पुनर्बलन दिया जा रहा है, ठीक है, या उनको आप पनिशमेंट या रीइंफोर्समेंट या रिपीटिशन बार बार ड्रिल से सिखा रहे हैं, हम हैबिट फॉर्मेशन पे बहुत फोकस कर रहे हैं, तो ये किस थ्योरी में आएगा, ऐसे पूछता है, चार ऑप्शन दे देगा। तो याद रखना बिहेवियरिज्म में ड्रिल, रिपीटिशन, स्टिमुलस और रिस्पॉन्स पे फोकस किया जाता है, रीइंफोर्समेंट से पढ़ा रहे हैं, रिपीटिशन से ज़्यादा पढ़ा रहे हैं। कौन है इसके मेन प्रवर्तक? स्किनर का नाम आपको याद रखना है, स्किनर पूछ लेता है। तो इसमें मेन जो है स्किनर और पावलोव और जो भी बिहेवियरिस्ट हैं, ज़्यादातर स्किनर ही पूछा जाता है, तो स्किनर का नाम लिख रही हूँ, ठीक है। इनेटनेस के अंदर कौन आएंगे? इनेटनेस के अंदर आते हैं नॉम चॉम्स्की, सबसे इंपॉर्टेंट। अब नॉम चॉम्स्की के बारे में याद रखना, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस, इन्होंने कहा कि हमारी एक जन्मजात क्षमता होती है, इनेट एबिलिटी होती है भाषा को सीखने की, जो हम जन्म से लेकर के आते हैं, तो ये कहा नॉम चॉम्स्की ने। इसके अलावा यूनिवर्सल ग्रामर थ्योरी का कंसेप्ट चॉम्स्की देते हैं, ठीक है। उसके बाद डीप स्ट्रक्चर से एक वर्ड आता है, या फिर क्रिटिकल पीरियड, जहाँ पे हम लैंग्वेज को सबसे आसान तरीके से, इफेक्टिव तरीके से नेचुरली हम एक्वायर करते हैं, उसको क्रिटिकल पीरियड कहा जाता है। तो L A D, universal grammar theory, जहाँ पे हम ग्रामर के नियमों को एल ए डी की मदद से सीखते हैं, यानी हम भाषा को, भाषा के नियमों को डिस्कवर करते हैं with the help of our innate ability in our mind, उसको कहा जाता है universal grammar theory. Deep structures का कंसेप्ट चॉम्स्की। क्रिटिकल पीरियड होता है भाषा को सीखने का, जैसे हिंदी हमने सीखी, बहुत इजी वे में सीख लिया हमने, बहुत हमारे लिए वो जो पीरियड था सीखने का वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट था, क्रिटिकल पीरियड था, वो इम्पॉर्टेंट था, अच्छा था, हमने इफ़ेक्टिव तरीके से अपनी भाषा को सीखा, उसको क्रिटिकल पीरियड कहते हैं। तो ये सब कंसेप्ट चॉम्स्की। इनेटनेस के ये कौन है, प्रवर्तक हैं। इसके अलावा कॉग्निटिव के भी ये प्रवर्तक माने जाते हैं। इन्होंने कॉग्निटिव को सपोर्ट किया, बिहेवियरिज्म को सपोर्ट नहीं किया चॉम्स्की ने। तो चॉम्स्की कॉग्निटिव वालों के सपोर्ट में भी थे, लेकिन इनकी जो मेन थ्योरी है उसको इनेटनेस थ्योरी कहा जाता है, क्योंकि एल ए डी का कंसेप्ट इन्होंने दिया था, इसलिए इसको इनेटनेस कहा जाता है। इसके अलावा कॉग्निटिव में आपको याद रखना है पियाजे, वाइगोत्स्की, ठीक है। पियाजे वाइगोत्स्की, वाइगोत्स्की का पूछ लेता है, सोशल पे इनका फोकस है। पियाजे जो है वो, अ, इन्वायरमेंट पे फोकस करते हैं कि भाई बच्चा अपने ज्ञान का निर्माण खुद कर रहा है, तो वो पियाजे हो गए, ठीक है। पियाजे वाइगोत्स्की दोनों कॉग्निटिव में आते हैं। इसके अलावा कंस्ट्रक्टिविज्म का ना मीनिंग पूछा जा रहा है, अर्थ पूछता है कंस्ट्रक्टिविज्म का क्या है। तो कंस्ट्रक्टिविज्म का मीनिंग होता है कि जब अपने प्रीवियस नॉलेज के आधार पर, किसी को पुराना ज्ञान है उसके आधार पर जब आप नए नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करते हो, यानी कि, अ, with the help of previous knowledge if we discover something new और if we create a new knowledge then this is called constructivism. Meaning आता है तो पुराने ज्ञान के आधार पे नए ज्ञान को खुद बच्चे जब निर्मित करते हैं, न्यू नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करते हैं, उसको कंस्ट्रक्टिविज्म कहा जाता है, ठीक है। तो ये आपको बेसिक थियरीज में याद रखना है। इस तरह के क्वेश्चन आपके बनते हैं। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है बिहेवियरिज्म और इनेटनेस से, ठीक है, तो ये याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आता है इंडक्टिव डिडक्टिव के बारे में। इंडक्टिव डिडक्टिव मेथड आपका जो है, अ, एग्जाम्पल, अ, के, के, के तरह से पूछा जा रहा है। मतलब एक, अ, सिचुएशन दे दी जाती है कि एक टीचर जो है वो ग्रामर ऐसे ऐसे पढ़ा रहा है, तो कौन सा मेथड है। तो आप समझ गए होंगे कि, कि, अ, क्वेश्चन किस तरह का आ रहा है। तो यहाँ पे इंडक्टिव डिडक्टिव मेथड में आपको क्या याद रखना है कि जो इंडक्टिव मेथड है और जो डिडक्टिव है, ये दोनों ही मेथड कहाँ पे यूज होती है, ग्रामर टीचिंग में। कौन सी टीचिंग में? ग्रामर को पढ़ाने में दोनों ही मेथड को यूज किया जाता है। अगर मैं पूछूं बेस्ट मेथड कौन सा है, तो बेस्ट जो है वो है इंडक्टिव। ग्रामर को पढ़ाने का सबसे बेस्ट मेथड क्या है, इंडक्टिव है, ठीक है। अब ये पूछता है कि इसका बेसिकली मैगजीन पूछा जाता है, का-, कैसे कैसे सिखाते हैं। तो अगर आपका एग्जाम्पल टू रूल आता है या आपका स्पेसिफिक टू जनरल आता है तो आंसर क्या बनेगा, इंडक्टिव। और अगर आपका रूल टू एग्जाम्पल या फिर आपका जनरल टू स्पेसिफिक पूछता है तो बनेगा डिडक्टिव, ठीक है। स्पेसिफिक का मतलब है कि पहले बच्चा ऑब्जर्वेशन यहाँ कर रहा है, उसके सामने पहले कोई चीज़ आपने रूल प्रेजेंट कर दिया, ठीक है, एक मिनट, पहले ऑब्जर्वेशन करेंगे, उसके सामने एग्जाम्पल आप प्रेजेंट करते हो, उसके बाद बच्चा ऑब्जर्व करता है और ऑब्जर्व करने के बाद वो रूल्स को क्या करता है, क्रिएट करता है। यहाँ पे बेसिकली इंडक्टिव में बच्चा खुद से ही रूल को या जो भी जनरल आइडिया है उसको क्रिएट करता है। यहाँ बच्चा डिस्कवर कर रहा है। इंडक्टिव मेथड में डिस्कवरी उसकी ज़्यादा होती है, ज़्यादा बेटर मेथड, अच्छा मेथड इंडक्टिव है।
और डिडक्टिव जो है यहाँ पे पहले ही रूल बता दिया जाता है और उसके बाद बच्चों को उसको प्रूफ करने के लिए दिया जाता है। मतलब रूल आपने बता दिया, जनरल प्रिंसिपल आपने उनको बता दिया, अब केवल बच्चे उसको क्या करते, प्रूफ करते, उसको केवल टेस्ट करते हैं। यानी कि रूल पहले बता दिया और बच्चों का काम है कि उस रूल को अप्लाई करके टेस्ट करने का काम है कि भाई अब मुझे टेंसेस के रूल पता है, मैंने बच्चों को टेंसेस के रूल बता दिया बोर्ड पे, अब बच्चे घर से उसके अलावा उसके आधार पे सेंटेंसेस को बना के लाएंगे। यानी कि रूल बता दिया, अब बच्चे अप्लाई उसको बाद में कर रहे हैं। तो ये जो है आपका डिडक्टिव तरीका है। दोनों ही तरीके ठीक है, लेकिन बड़े लेवल पे अगर मैं बोलूँ तो ये जो है अपर प्राइमरी लेवल पे ज़्यादा ठीक इसको माना जाता है, क्योंकि ये इसमें थोड़ा टाइम जो है, इसमें थोड़ा जो टाइम है वो कम लगता है। लेकिन इंडक्टिव की बात करूँ तो ये थोड़ा ज़्यादा स्लो प्रोसेस है, क्योंकि बच्चे आराम आराम से खुद से डिस्कवरी करते हैं, तो ये थोड़ा स्लो है और प्राइमरी लेवल पे इंडक्टिव ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो ये आपको इंडक्टिव डिडक्टिव का मैक्सिम याद रखना है, कैसे कैसे सिखाते हैं, ठीक है। अब आते हैं स्ट्रक्चरल एंड कम्युनिकेटिव अप्रोच पे, ठीक है। सो I hope कि इतना क्लियर हो गया होगा। बस बेसिक आप ना इसका रूल जान लो कि इंडक्टिव में कैसे पढ़ाते हैं और डिडक्टिव में कैसे पढ़ाते हैं, और मेरिट थोड़ी थोड़ी आपको पता होनी चाहिए दोनों की, बाकी आप कर लोगे। अब आते हैं स्ट्रक्चरल एंड कम्युनिकेटिव अप्रोच। काफ़ी क्वेश्चन आया है स्ट्रक्चरल से, अब क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं ये देख लेते हैं, ठीक है। स्ट्रक्चरल अप्रोच की मैं बात करूं तो स्ट्रक्चरल में हम क्या करते हैं, selection and gradation. Selection and gradation किया जाता है यहाँ पे। स्ट्रक्चरल अप्रोच में क्या किया जाता है कि मीनिंगफुल तरीके से हम स्ट्रक्चर्स को सिखाते हैं। कैसे सिखाते हैं? मीनिंगफुल मैनर में हम सभी स्ट्रक्चर्स को सिखाते हैं। जैसे स्ट्रक्चर्स का मतलब होता है कि मैं subject plus verb plus object grammar सिखा रही हूँ, तो मैं उसको मीनिंगफुल सिचुएशन में सिखाऊंगी, वो स्ट्रक्चरल है। स्ट्रक्चरल में जो भी नॉलेज होती है वो लॉन्ग लास्टिंग होती है, ये एक फ़ायदा है, ठीक है। लॉन्ग लास्टिंग नॉलेज होती है, बच्चे भूलते नहीं हैं क्योंकि वो मीनिंगफुल सिचुएशन में सीख रहे हैं स्ट्रक्चर्स को, तो लॉन्ग लास्टिंग है नॉलेज, वो काफ़ी लंबे समय तक किसी भी चीज़ को याद रखते हैं। अब अगर मैं बात करूँ कम्युनिकेटिव अप्रोच की, तो कम्युनिकेटिव अप्रोच जो है ये बात करता है कॉन्टेक्स्ट की। ये कीवर्ड याद रखना, कॉन्टेक्स्ट वर्ड आता है संदर्भ, सबसे पॉजिटिव वर्ड है ये, ठीक है। संदर्भ के अनुसार सिखाया जाता है, मीनिंग पे फोकस किया जाता है यहाँ पे। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे बेस्ट अप्रोच कौन सी है इंग्लिश को पढ़ाने की, तो कम्युनिकेटिव है। और यहाँ पे कॉम्पिटेंस प्रोवाइड करना इसका फोकस होता है, कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस को प्रोवाइड करना इसका फोकस होता है, जहाँ पे बच्चे की फ्लुएंसी, और एक्यूरेसी दोनों आ जाता है, ठीक है। इसके अलावा बात करें यूज़ की, तो यूज़ पे फोकस है। एरर्स को टॉलरेट कहाँ किया जाता है, ये क्वेश्चन आता है। एरर्स को टॉलरेट यहाँ पे किया जाता है, यानी कि अगर बच्चे गलती कर रहे हैं तो उसको तुरंत करेक्ट नहीं किया जाता है, उसको टॉलरेट किया जाता है। तो कम्युनिकेटिव अप्रोच और स्ट्रक्चरल अप्रोच याद रखना है आपको। स्ट्रक्चरल में सिलेक्शन एंड ग्रेडेशन कर रहे हैं, सिलेक्ट कर रहे हैं लैंग्वेज के आइटम को और फिर ग्रेडेशन कर रहे हैं, हम उनको सिंप्लीफाई करके सिखा रहे हैं। मीनिंगफुल सिचुएशन में क्या करवाते हैं हम, यहाँ पे प्रैक्टिस कराते हैं। मीनिंगफुल, मीनिंगफुल सिचुएशन में प्रैक्टिस करा रहे हैं, मीनिंगफुल सिचुएशन में ड्रिल करवाते हैं बहुत ज़्यादा। लिसनिंग और स्पीकिंग पे यहाँ पे फोकस ज़्यादा होता है। तो ये स्ट्रक्चरल का, अ, क्या है, मेन प्रिंसिपल है। कम्युनिकेटिव में यूज ज़्यादा हो रहा है, इंटरेक्शन ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, डायलॉग वगैरह हो रहा है, रोल प्ले हो रहा है, ठीक है, तो वो है इंफॉर्मेशन शेयरिंग एक्टिविटी है, इंफॉर्मेशन गैप एक्टिविटी हो रही है, तो कम्युनिकेटिव है। कंसेप्ट किसने दिया, डेल हाइमस ने। डेल हाइमस याद रखना। इसके अलावा गाइज अगर आपको मेथड्स डिटेल से पढ़ना है तो आपको इंग्लिश पेडागॉजी सीबीटी की प्लेलिस्ट पूरी मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप मेथड्स की पूरी वीडियो देख सकते हैं। मैंने मेथड्स की पूरी वीडियो में सब सारे मेथड्स को कवर कर दिया है, तो मेथड आप ज़रूर देख के जाना, मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी, ठीक है, क्योंकि आपके मेथड से बाइलिंगुअल, जीटीएम और कम्युनिकेटिव यहाँ से क्वेश्चन आपका बनता है। इसके अलावा ऑडियो लिंगुअल मेथड आपको याद रखना है, मे बी क्वेश्चन आपका एक से दो आ जाए। अब हम बात करेंगे, लास्ट हमारा कंसेप्ट है BICS और CALP। BICS और CALP, इन दोनों का कंसेप्ट किसने दिया, जिम क्यूमिन्स ने। जिम क्यूमिन्स ने इसका कंसेप्ट दिया है। नाम आपको याद रखना है, पूछता है, फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। कमेंट सेक्शन में फुल फॉर्म आप लिख के बताना, मैं नहीं लिखूंगी, आप भी थोड़ी सी रिसर्च करिए, पता है तो बहुत अच्छी बात है, वेल एंड गुड, नहीं पता तो पता करके इसकी फुल फॉर्म बताइएगा। BICS और CALP की फुल फॉर्म क्या होती है, क्योंकि क्वेश्चन आता है। अब ये होता क्या है ये बता देती हूँ। BICS का मतलब होता है कि जब बच्चा, अ, सोशल सिचुएशन में कोई लैंग्वेज को सीख रहा है, सोशल है या वो इंटरेक्शन कर रहा है, तो मैं यहाँ पे पूरा नहीं समझा रही हूँ, मैं कीवर्ड बता रही हूँ कि ये ये वर्ड अगर आएगा तो आपका आंसर क्या होगा, BICS होगा। सोशल आ गया, इंटरेक्शन आ गया, यूज आ गया, वो बात कर रहा है आपस में, कम्युनिकेशन आ गया, अगर कहीं पे वो कम्युनिकेट कर रहे हैं आपस में, क्लासरूम में, ग्रुप में बच्चे कम्युनिकेट कर रहे हैं आपस में, तो ये क्या है आपका BICS है, ठीक है, जहाँ पे वो कम्युनिकेशन करते हुए लैंग्वेज को सीख रहा है। CALP का मतलब क्या होता है, जहाँ पे बच्चा क्लासरूम में प्रॉपरली उसको टेक्स्ट में पढ़ाया जा रहा है, बुक्स से पढ़ाया जा रहा है उसको, ठीक है, या क्लासरूम में वो रिटर्न रिटर्न पढ़ रहा है या टेस्ट दे रहा है, ठीक है। तो ये ज़्यादातर जो होता है सी एल पी, ये आपका ज़्यादातर सब्जेक्ट रिलेटेड होता है, मतलब दोनों है आपका स्कूल से रिलेटेड, लेकिन जो बी आई सी एस है ये छोटे बच्चों को पहले कराया जाता है ताकि वो पहले इंटरेक्शन करे। आप देखोगे छोटे बच्चों को तुरंत किताबें नहीं दे दी, दे, दे दी जाती है, उनको कम्युनिकेटिव एक्टिविटीज़ ज़्यादा कराई जाती है, वो फोकस बी आई सी एस पे करता है, ठीक है। और उसके बाद हम कॉग्निटिव तरीके से सिखाते हैं सी ए एल पी, जहाँ पे बड़े लेवल पे बच्चे जैसे लर्निंग करते हैं वो सी ए एल पी का पार्ट होता है। तो ये जो है आइस, जो आइसबर्ग थ्योरी थी जिम क्यूमिन्स ने दिया इन दोनों कंसेप्ट को, उसकी फुल फॉर्म आप मुझे कमेंट में बताना। ये बेसिक चीज़ आपको याद रखनी है। सोशल इंटरेक्शन यूज़ ये सब हटा के अगर कोई और ऑप्शन में दिया है तो वो आंसर आपका सी एल पी होगा। सी एल पी ज़्यादातर टेस्ट, एग्जाम और प्रॉपर क्लासरूम में रीडिंग हो रही है, प्रॉपर बच्चे डिस्कशन कर रहे हैं किसी टॉपिक पे, या बहुत ज़्यादा कम्युनिकेटिव कम हो रहा है और ज़्यादातर ड्रिल ज़्यादा हो रहा है वहाँ पे, तो वो आपका सी एल पी का पार्ट हो जाएगा, ठीक है। सो गाइज आई होप कि ये सारी चीज़ें आपको आज के सेशन में ये सारे टॉपिक क्लियर हो गए होंगे। एंड आज ये सेशन हमारा होता है कंप्लीट। मैंने तीन वीडियो में सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर कर दिया है, तो अगर आपने पहले की वीडियोस नहीं देखी है तो कमेंट सेक्शन में मैं आपको उसका लिंक दे दूंगी, वहाँ से जाके चेकआउट करिए। सीबीटी मोड के क्वेश्चंस अगर आपको इस टाइम पे सॉल्व करने हैं तो उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप सारी वीडियोस को देख सकते हैं। एंड पहली बार चैनल पर हो तो subscribe to my channel for more updates and for more videos. So मिलते हैं फिर, thank you so much and keep watching.